Welcome back to World in 3 Minutes. हमारी आज की वीडियो में हम आपको ले चलेंगे एक ऐसी देस्टिनेशन जिसे टीर ड्रॉप अफ इंडिया कहा जाता है. जी हाँ, श्री लंका. I'm sure इस वीडियो को देखने के बाद आप जरूर श्री लंका को अपनी bucket list of places to visit में शामिल करेंगे. इंडिया से श्री लंका का flying time 6-7 घंटे का है. श्री लंका और इंडिया के बीच कोई time difference नहीं है. इंडिया टोरिस्ट को श्री लंका के लिए online visa apply करना ज़रूरी है, जो वे electronic travel authority द्वारा पा सकते हैं. श्री लंका विज़िट करने का best time इस बात पर depend करता है कि आप कौन सा coast विज़िट करना चाहते हैं. इस्ट कोस्ट विज़िट करने के लिए में से सेप्टेंबर का time सबसे best है, वहीं west और south coast विज़िट करने के लिए December से March का time सबसे ideal है. चले आपको बताते हैं, श्री लंका में काम आने वाले कुछ important traveling tips. explorer और adventure sort of travelers के लिए Northern Sri Lanka एक dream destination है, जो एक remote location होने के साथ साथ काफी हद तक एक colonial region है. श्री लंका में बुद्धा को दर्शाते हुए कपरे ना पहने, वहीं बुद्धा tattoos को धग कर रखें. तुक तुक रिक्षा में बैटने से पहले फेर की बात जरूर कर लें. वहीं trains और buses भी एक अच्छा option हो सकता है. श्री लंका में cash handy रखें, credit cards, हर जगा accept हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है. ऐसे ही काफी सारी helpful tips आप पा सकते हैं अंत की fact sheet में. चले आपको बताते हैं, श्री लंका में कौन सी जगाएं आपको जाना चाहिए. श्री लंका international airport पहुचते ही आपके सबसे पास है, the beach town of Negombo. यहां से एक घंटे की दूर पर है, the capital city of Sri Lanka, Colombo. Colombo में आप यह सारी attractions बिलकुल मिसना करें. Old Dutch Hospital, Ganga Ramaya Buddhist Temple, Chami Ul Alford Mosque और Geller Face Green. श्री लंका में सबसे पॉप्लर tourist destination है, Sigiriya. जहां टोरिस्ट, Lion's Rock और Pidju, Rangala, Rock विजिट करना पसंद करते हैं. यहां के Dombula Cave temples भी काफे पॉपिलर हैं. Next है, the fortified Dutch colonial city of Geller. फिर है, the temple of Tut के लिए मशूर, the city of Kendi. The sacred footprints के लिए famous Adam's Peak, नाम का mountain, हमारी next choice है. Last है, Yala National Park. श्री लंका में यह dishes आपको जरूर ट्राइ करनी चाहें हैं. गोटू रोटी, पिरिपू जो है दाल करी, हॉपर्स अपम नाम के पैंकेक्स, पोलो जो की हैं ग्रीन जैक फ्रूट करी, लैंपा राइस, आस्मी नाम के रोल्ड राइस केक, सैंबल, रेलिश, जिसके दो वेरिएशन्स हैं, पोलो और गोटू कोला. फिश एम्बूल थियाल, सार फिश करी, और लास्टली, पुड अपल. श्रिलंका में आप यहां सारी चीजें सोविनेर्स के तोर पर ला सकते हैं. चलिए, अब हम आपको बताते हैं श्रिलंका के बारे में कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स. श्रिलंका इकलोदी ऐसी जगह है जहां आप दुनिया में सबसे बड़ा मैमल एलेफिंट और मरीन मैमल ब्लू वेल एक सिंगल दे में देख सकते हैं. लिप्टिंटी की शुरुआत यहीं श्रीलंका में होई थी. वर्ल्ड के सबसे पहली महिला प्राइम मिनिस्टर, 1960 में श्रीलंका में ही अपॉइंट होई थी. श्रीलंका दुनिया में सिनमन के सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है अकेले ही श्रीलंका वर्ल्ड के 70% सिनमन प्रोडक्शन के लिए जमेदार है इस फैक्ट शीट का स्क्रीन शॉट लेना न भूले अगर इस वीडियो ने आपको श्रीलंका जाने के लिए इंस्पायर किया है तो बुकिंग की जानकारी के लिए हमें फेस्बूक पर एक मेसेज टॉप करें जिसकी डीडियल्स आपकी स्क्रीन पर है Netsar की most popular videos देखने के लिए स्क्रीन पर दिख रही links पर click कर सकते हैं I'm sure आपको यह video पसंद आई होगी इसे like करें और हमारे channel को subscribe ज़रूर करें Netsar की और से thank you